नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BUSINESS NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
एक सितंबर से बढ़ेगी इन हैंड सैलरी, आयकर विभाग ने बदले नियम। और हरित हाइड्रोजन मानकों का अनावरण, उत्पादन के लिए उत्सर्जन सीमा तय की।
सरकार ने हरित हाइड्रोजन मानकों को जारी किया है, साथ ही इलेक्ट्रोलिसिस और बायोमास आधारित तरीकों को भी शामिल किया है।
नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन की प्रगति के लिए एक महत्वपूर्ण कदम के तहत सरकार ने भारत के लिए हरित हाइड्रोजन मानकों को अधिसूचित किया है। मंत्रालय ने जारी किए मानकों के तहत उत्सर्जन की सीमा भी तय की है, जिन्हें पूरा करने पर ही उत्पादित हाइड्रोजन को हरित के रूप में वर्गीकृत किया जाएगा। अधिसूचना के मुताबिक परिभाषा के दायरे में इलेक्ट्रोलिसिस आधारित और बायोमास आधारित हाइड्रोजन उत्पादन विधियां शामिल है।
वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा तैयार की जा रही प्रस्तावित राष्ट्रीय ई कॉमर्स नीति अंतिम चरण में है।
एक वरिष्ठ सरकारी अधिकारी ने यह जानकारी देते हुए कहा कि हितधारकों की राय जानने के लिए नीति का कोई नया मसौदा जारी नहीं किया जाएगा। उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग ने 2 अगस्त को प्रस्तावित नीति पर ई कॉमर्स कंपनियों और घरेलू व्यापारियों के एक निकाय के प्रतिनिधियों के साथ विस्तृत चर्चा की।
अगर आप भी नौकरी पेशा है तो आयकर विभाग की तरफ से आपको बड़ी राहत दी गई है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने सैलरीड क्लॉज के लिए बड़ा ऐलान किया है। आयकर विभाग ने रेंट फ्री अकोमोडेशन से संबंधित नियमों में बदलाव किया है।
इनकम टैक्स विभाग ने कंपनी की तरह से कर्मचारियों को दिए गए रेंट फ्री होम का वैल्यूएशन करने का नियम बदल दिया है। इससे अच्छा वेतन पाने वाले और नियोक्ता कंपनी की ओर से मिलने रेंट फ्री होम में रहने वाले कर्मचारी अब और ज्यादा बचत कर सकेंगे और वेतन के तौर पर वे ज्यादा कैश ले सकेंगे। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने इनकम टैक्स से जुड़े नियमों में बदलाव किया है। नया नियम 1 सितंबर से लागू हो जाएगा।
जियो फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड यानी जेएफएसएल के शेयर आज यानी 21 अगस्त को स्टॉक मार्केट में लिस्ट हो गए हैं। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई पर दो सौ पैंसठ रुपए पर लिस्टिंग हुई। वहीं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज एनएसई पर शेयर दो सौ बासठ रुपए पर लिस्ट गए।
रिलायंस का फाइनेंशियल सर्विसेज बिजनेस पिछले महीने अपनी मूल कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड से अलग हुआ था। डीमर्जर के बाद प्राइस डिस्कवरी मैकेनिज्म के तहत जियो फाइनेंशियल के शेयर का भाव दो सौ इकसठ दशमलव पचासी रुपए तय हुआ था। जियो फाइनेंशियल सर्विसेज आज से 10 कारोबारी दिन तक ट्रेड फॉर ट्रेड यानी टी टू टी सेगमेंट में रहेगा। जब तक इस सेगमेंट में स्टॉक रहता है तो शेयर की इंट्राडे ट्रेडिंग नहीं हो सकती है। इस सेगमेंट के हर एक को खरीदने के लिए पूरा पेमेंट देकर डिलीवरी लेनी पड़ती है। 19 जुलाई के कारोबारी दिन के अंत में जिन जिन शेयर होल्डर के पास रिलायंस इंडस्ट्रीज के शेयर्स थे, उन्हें एक एक के रेशियो में जेएफएसएल यानी जियो फाइनेंशियल सर्विसेज से शेयर मिले थे।
भारत के तीन पारिवारिक निवेशकों ने सॉफ्ट बैंक के समर्थन वाली ई कॉमर्स फर्म फर्स्ट क्राई में लगभग चार करोड़ रुपए में हिस्सेदारी खरीदी है।
इन निवेशकों में रंजन पाई का एमएमजी फैमिली ऑफिस, हर्ष मारीवाला का शॉप वेंचर्स और हेमेंद्र कोठारी का डीएसपी फैमिली ऑफिस शामिल है। इन सभी निवेशकों ने सॉफ्ट बैंक से हिस्सेदारी खरीदी है। दरअसल जापान की investor company SoftBank e commerce firm में अपनी हिस्सेदारी कम करना चाहती है। फर्स्ट क्राई में उनतीस फीसदी हिस्सेदारी रखने वाली निवेश फर्म ने अपनी हिस्सेदारी करीब डेढ़ से दो फीसदी कम कर दी है। फर्स्ट क्राई को 14 अगस्त को रंजन पई से 250 करोड़ रुपए का निवेश मिला था। आपको बता दें कि फर्स्ट क्राई के अन्य निवेशकों में महिंद्रा रिटेल, टीपीजी और प्रेमजी इन्वेस्ट शामिल है। महिंद्रा रिटेल के पास कंपनी का 12 से 13 फीसदी हिस्सा है, जबकि प्रेमजी इन्वेस्ट के पास कंपनी की लगभग 9 से 11 फीसदी हिस्सेदारी है।
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
एक सितंबर से बढ़ेगी इन हैंड सैलरी, आयकर विभाग ने बदले नियम। और हरित हाइड्रोजन मानकों का अनावरण, उत्पादन के लिए उत्सर्जन सीमा तय की।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ताजा खबरों के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।